चिताउन का तरकारी उत्पादक किसान ले सुक्रबार नारेंडगर को पुल्चोक मा तरकारी फालेर बिरोज जनाये। चिताउन का तरकारी उत्पादक किसान ले सुक्रबार नारे बिरोज जनाये। इस्थानी उत्पादन ने परेप्त भहिरय को समय मा भारत बाट आयत बड़े को भंदै आकरोशित किसान हरुले आयती तरकारी का कानन इस्थानी ये किसान ले गरेको उत्पादन बेकरी हुन चाड़े को बताए। देश मा उत्पादी तरकारी ले बजार न पायको अबस्तामा सरकार ले आयत रोकी दिनो परने तर सरकार उल्टे आयत लाई प्रोशाहान गरने तरफ लागे को उनी हरुको गुनासो थियो। पठक पठक तरकारी आयत रोकन भंदे बेविन्न स्वंग मा धाय पने आफु हरुलिको गुनासो सुन्ने रस्वंबोधन गरने काम कई कते भाट न भायको भंदे शड़क माने आउनो परेको आंदोलित किसान हरुको भनाई शल। अमले उत्पादन गरेको चीज़को तई मुले न पायको कारण लेकाता है। अमले उत्पादन लेको चीज़को तई मुले न पायको कारण लेकाता है। अमले उत्पादन लेको चीज़को तई मुले न पायको कारण लेकाता है। पर तिया पिआदी आलेखाया लियाएको तरकारी फल्फूल हरूँंचे, वड़ी जाने मार्केटे आमरेटने शोद्सान को बादाने अगर में, पालेगा प्राइस अगड़ी, शोद्सान को बजा थे, बजाते लाई रामरो बजाते, विड़ी इस बीशान को तरकारी लाई कांब और नमें अ चीज में आन्यां को सीवाइन नाइंग आपुगं आपूले पर क्रों तरगाली उद्यान लीड़ा निर्वाध रूप माझने अमृट्नुट काली। देश को उत्पादन ले पूगने अबस्तामा विदेश बाट आयात गरीने तरकारी मा भनसार बडाएर नियेंचन गरना सकीन छा। सुन्ने हो भने भोली का दिनमा क्रिसी मा आत्मनिर्वर होईना बहयको पने गुमावनुपर ने देखीन छा। तेसाइले किसान का पिडामा समय मैं मलाम लगावने की सरकार। ग्लोबल टेलेविजन एजडी का लागी वसुदा केसी को रिपोर्ट।